भाइयों नमस्कार। भाइयों इस टाइम पोकाबोइंग खेतों में देखना चालू हो गया है और किसान भाइयों के मेरे पे कमेंट भी आ रहे हैं, फ़ोन भी आ रहे हैं कि पोकाबोइंग का असर आ गया है हमारे खेतों में। तो भाइयों सबसे पहले जो है पोकाबोइंग की पहचान करनी ज़रूरी है। कुछ किसान भाई खेतों में है तो पोकाबोइंग और करते हैं उसके लिए कीटनाशक का प्रयोग जो इंसेक्टिसाइड होते हैं। तो भाइयों इस तरीके से तो आपका रोग भी नहीं हटेगा आपके गन्ने से और पैसा भी ज़्यादा खर्च हो जाएगा और उतना बढ़िया रिजल्ट नहीं मिलेगा आपकी फसल पर और उसका नकारात्मक परिणाम मिलेंगे। इसलिए भाइयों सबसे पहले है कि पोकाबोइंग की पहचान कैसे की जाए। भाइयों ये देखिए, ये जो है इस ये पौधे बिल्कुल स्वस्थ चल रहे हैं और ये जो है साइड में भाइयों ये देखिए, ये थोड़ा सा सलवट से आ गए हैं पौधे में, ये देखिए, और थोड़ा थोड़ा पीलापन। तो भाइयों इसकी ग्रोथ जो बिल्कुल रुक गई है। इसकी ग्रोथ रुकने की वजह से भाइयों ये देखिए कल्ले नीचे से आने चालू हो गए और जब कल्ले भाइयों नीचे से आने चालू हो जाएंगे तो मेन पौधा जो है, मेन रूट भाइयों ये ग्रोथ नहीं कर पाता क्योंकि ये रोगग्रस्त है। और जो नए कल्ले हैं भाइयों उसमें भी धीरे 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 पोकाबोइंग का असर देखने को मिल रहा है, ये देखिए। तो भाइयों पोकाबोइंग जो है बहुत ख़तरनाक बीमारी है। अगर भाइयों आ जाए खेतों में तो इसके बहुत ही देखिए ये जो जैसे बीच में आप देख रहे हैं ये भाइयों पोकाबोइंग की वजह से ये खेत बैठ चुका है और ये एक ही खूंट बैठी है पोकाबोइंग की वजह से। अभी दिखाता हूँ मैं, ये देखिए भाइयों पोकाबोइंग बहुत ज़ोर से इस खेत में आया, ये देखिए। और इसकी मेन पहचान यही है कि ऊपर से पत्ते, ये देखिए पत्ते सलवट से पड़ने लगते हैं और मेन रूट जो है, मेन पौधा रुक जाता है और नीचे से भाइयों कल्ले निकलने चालू हो जाते हैं। इसके लिए भाइयों ये पोकाबोइंग जो है आपको ज़्यादातर सभी वैरायटियों में देखने को मिलेगा, यही नहीं कि अड़तीस में ही मिलेगा, पैंतीस में भी मिल जाता है, अट्ठारह में भी और चौदह में भी मिलता है। तो भाइयों इसके लिए आपको सबसे पहले ये देखना है कि पोकाबोइंग की पहचान मैंने अभी बताई कि कैसे है करनी है। और दूसरा भाइयों अगर इसका ख़तरनाक असर आ जाता है तो भाइयों बिल्कुल ये सलवट पड़ के और बीज की गोप काली पड़ के बिल्कुल सूखने भी लगती है। इसलिए भाइयों इसकी पहचान करके तभी आप अपने खेत में दवाई का प्रयोग करें। इसके लिए भाइयों अगर आपके खेत में केवल पोकाबोइंग है, ये बात समझने वाली है, अगर आपके खेत में केवल पोकाबोइंग है और आपने के खेत में कोई और टॉप बोरर वगैरह या कोई कीट नहीं है तो भाइयों आप सबसे बेहतरीन जो रिजल्ट मिलते हैं इसके लिए भाइयों वो सीओसी है, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड। भाइयों इसका स्प्रे कर दें। इसके स्प्रे में सबसे मेन सावधानी जो है, कोई भी दवाई, कोई भी ग्रोथ प्रमोटर, कोई भी और चीज़ इसमें नहीं मिलानी है, केवल एक ही सीओसी का स्प्रे करना है। 500 ग्राम प्रति एकड़ आपको ये लेनी है, 500 ग्राम प्रति एकड़। भाइयों कुछ किसान भाई कहते हैं कि सीओसी के साथ और भी कुछ मिला लें तो भाइयों उसके बिल्कुल भी परिणाम देखने को नहीं मिलेंगे आपको। केवल आपको सीओसी लेनी है, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, और उसका ही स्प्रे करना है। अगर भाइयों आपके खेत में ज़्यादा अटैक है पोकाबोइंग का तो भाइयों पंद्रह दिन में आपको दो बार इसका स्प्रे करना पड़ेगा सीओसी का। अगर भाइयों आपको ऐसा लग रहा है कि हमारे खेत में कीट भी, कीटों का भी प्रयोग है, इंसेक्टिसाइड भी मिलाना ज़रूरी है, तो भाइयों आप सीओसी बिल्कुल ना लें, समझ गए। तो भाइयों आप सीओसी बिल्कुल ना लें। इसके लिए भाइयों एक दवाई आती है हारू, सुमिटोमो कंपनी की हारू, वो उसमें भाइयों सल्फर आता है, वो खाद का भी काम करता है और फंगिसाइड का भी काम करता है, और उसके साथ भाइयों टैबुकोनाजोल और आता है जो फंगिसाइड है। तो भाइयों इसका प्रयोग करें 500 ग्राम प्रति एकड़ जो हारू है। अगर आपको यहाँ हारू ना मिले तो और भी कंपनियाँ इसे बनाती हैं जिसमें टैबुकोनाजोल और सल्फर हो, उसका प्रयोग करें भाइयों 500 ग्राम प्रति एकड़, और उसके साथ आप कोई भी कीटनाशक आप मिला सकते हैं जो आपको मिलाना हो। तो भाइयों इसका प्रयोग करें। अगर आपके खेत में केवल पोकाबोइंग है तो सीओसी का प्रयोग करें, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 500 ग्राम प्रति एकड़। अगर आपके खेत में कीटों का भी अटैक है तो भाइयों आप हारू का प्रयोग करें जिसमें सल्फर आता है और टैबुकोनाजोल, और इसके साथ आप कोई सा भी कीटनाशक प्रयोग कर सकते हैं, तभी आपके खेत में भाइयों अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो भाइयों किसी किसान भाई ने अगर सीओसी का स्प्रे किया है तो आप बताएं कि परिणाम आपको कैसे मिले, या पिछले साल किया हो या इस वर्ष किया हो। भाइयों सीओसी फंगिसाइड में बहुत बढ़िया काम करती है, बिल्कुल भी आपके खेत में पोकाबोइंग नहीं रहेगा। कुछ किसान भाइयों का कमेंट आ रहा था कि रेड रोड के बारे में बताएं, तो रेड रोड के भाई बारे में मैंने पिछले वीडियो बना चुका हूं और भी वीडियो बनाऊंगा रेड रोड के बारे में भी। तो भाइयों अगर आपके खेत में पोकाबोइंग है तो आप उसे तुरंत पहचान करें पहले और फिर तुरंत भाइयों स्प्रे करना ज़रूरी है। स्प्रे जब भी करें शाम के टाइम करें, उससे भाइयों आपका रिजल्ट जो है दवाई का वो बहुत ही बढ़िया आते हैं और उसके रिजल्ट जल्दी भी आते हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो भाइयों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार।